चलिए तो अब बिना आगे टाइम वेस्ट किए हम बात करते हैं सीधे प्रैक्टिकली Post mortem examination में क्या-क्या होता है, ठीक है। तो Post mortem examination स्टार्ट होता है from history of the case, ठीक है। इसमें फर्स्ट स्टेप क्या है, हिस्ट्री लेते हो आप केस की। हिस्ट्री में आप क्या करते हो, हिस्ट्री आप किससे लेते हो, हिस्ट्री आप लेते हो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर से और रिलेटिव्स से, ठीक है। इनसे आप केस के बारे में पूरी डिटेल पता करते हो, आप केस से जुड़े हुए रिकॉर्ड्स देखते हो, मेडिकल रिकॉर्ड्स स्पेशली, और आप इस चीज़ को कंफर्म करते हो आप क्या, किस केस से आप डील कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद अगली स्टेप होती है, जब आपने Post mortem examination प्रॉपर स्टार्ट किया तो उसमें आप सबसे पहले क्या करते हो, External examination, ठीक है। External examination में आप क्या करते हो, आप ये करते हो, देखो ये डेड बॉडी है, ठीक है, तो आप इस डेड बॉडी को head to toe and left to right ऐसा पूरा एग्जामिन करते हो, फ्रंट से और बैक से, ठीक है। So this is, this step is as such actually similar to any complete general examination. मतलब आपके पास अगर कोई, अ, जिंदा पर्सन भी आता है और आपको उसको प्रॉपरली एग्जामिन करना है तो यही तरीका है, है ना। अ, सो ये आप External examination करते हो। इसमें बस जैसा मैंने पहले भी कहा है कि एक ये किस, अ, वो हो जाता है कि आपका यहाँ जो आप क्या ऑब्जर्व करते हो उसका डिफरेंस पड़ जाता है बस। तो, अ, इसमें आप क्या ऑब्जर्व करते हो, इसमें दो चीज़ें आप ऑब्जर्व करते हो External examination में। क्या क्या करते हो, एक आप देखते हो चेंजेस रिलेटेड विद डेथ, तो डेथ से रिलेटेड चेंजेस, और दूसरा इंजुरीज। ये दो चीज़ें आप इसमें ऑब्जर्व करते हो और उसके बाद आप बढ़ते हो Internal examination की तरफ, ठीक है। तो Internal examination में आप क्या करते हो, Internal examination is actually dissection of the body. इसमें आप क्या कर रहे हो, देखो, अ, क्रेनियल कैविटी, चेस्ट, एब्डोमेन और पेल्विस, ये कैविटीज़ हैं आपकी। आपने सारी कैविटीज़ ओपन करनी है और इनका जो कंटेंट है, इनके अंदर जो विसरा है उसको एग्जामिन करना है, ठीक है। तो अंदर वैसे भी ऑब्वियसली क्या होगा, क्रेनियल कैविटी में ब्रेन होगा, चेस्ट कैविटी में हार्ट और लंग कॉम्प्लेक्स होगा, एब्डोमेन में आपके सारे viscera, G I T, liver, kidney, spleen, ये सबको सारे ऑब्जर्व करने हैं। जितनी भी बॉडी कैविटीज़ हैं सबको ओपन करना है। एओर्टा है तो उसको ओपन करना है, इसोफेगस है तो उसको ओपन करके देखना है, स्टमक है तो उसको ओपन करके देखना है, सारा कुछ आपने ओपन करके देखना है, ठीक है। सो इसका मतलब हुआ open and see, this is your internal examination, ठीक है। और विसरा के अलावा क्या हो सकता है, अंदर कुछ और भी हो सकता है, फॉरेन मटेरियल्स हो सकते हैं, जैसे बुलेट हो सकती है, कोई केमिकल हो सकता है, पॉइजन हो सकता है स्टमक के अंदर। सो वो जो भी कंटेंट है वो आपको इंटरनली एग्जामिन करना है। Internal examination और External examination कंप्लीट होने के बाद देखो दो चीज़ें हो सकती है, या तो आपने External examination के दौरान कुछ सैंपल उठाए होंगे या Internal examination के दौरान कुछ सैंपल उठाए होंगे। तो ये अगली स्टेप है आपकी इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। ये वो इन्वेस्टिगेशन है जो अब आप प्रिस्क्राइब कर रहे हो। तो ये इन्वेस्टिगेशन क्या हो सकते हैं? देखो, सबसे कॉमन टॉक्सिकोलॉजी, जब हम पॉइजन के लिए केमिकल एग्जामिनर को सैंपल भेजते हैं। दूसरा हिस्टोपैथोलॉजी, और आगे बढ़ो तो आप डीएनए के लिए सैंपल उठा सकते हो, आपने ब्लड ले लिया फॉर डीएनए, ओके। ज़्यादा हो तो आगे तो फिर माइक्रोबायोलॉजी में भी चले जाते हैं, उसमें वायरोलॉजी के लिए भी सैंपल, बट ये सब थ्योरेटिकल बातें ज़्यादा हैं, प्रैक्टिकल कम है। Practically most of the cases में आपको बस ये एक टॉक्सिकोलॉजी और हिस्टोपैथ मैक्सिमम यहाँ तक आपका काम हो जाता है। अगर अननोन बॉडीज़ है तो ब्लड से आपका काम हो जाता है, ठीक है। तो ये जो पूरा एग्जामिनेशन है ना, यहाँ से यहाँ तक, ये यानी फ्रॉम हिस्ट्री टू ये आपके इन्वेस्टिगेशन भेजने तक, ये है postmortem, ठीक है। और प्लस आपने यहाँ पे इसके बाद एक क्रिएट करनी है postmortem report, ठीक है। इस postmortem report में आप क्या क्या करोगे? इस postmortem report में एक फर्स्ट पेज होता है, जो फर्स्ट पेज है उस पर पेशेंट्स की डिटेल होती है, और सॉरी डिसीज़ की डिटेल होती है, और जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है उसके साइन होते हैं, और दो आइडेंटिफायर्स के साइन होते हैं, ठीक है। और उसके बाद के पार्ट में आप पूरी डिटेल हिस्ट्री, उसका हॉस्पिटल रिकॉर्ड, वो सारा मेंशन करते हुए फिर आपके External examination की और फिर उसके बाद Internal examination की, ये सारी डिटेल भरते हुए इस सब के बेसिस पे लास्ट में आप लास्ट पेज पे ओपिनियन देते हो, और ओपिनियन के साथ ही लास्ट में आप ये भी उसमें डिक्लेयर करते हो कि आपने डेड बॉडी रिटर्न कर दी है to the investigating officer with its belongings, and आपने क्या क्या सैंपल भेजे हैं, किस किस को भेजे हैं, वो सारी डिटेल उसके अंदर होती है। ये इतना करने के बाद आपकी postmortem report या यहाँ पे आपका postmortem एक्चुअली कंप्लीट होता है, ठीक है। अब इसमें मैं फिर एक चीज़ कह रहा हूँ, जैसा मैंने पहले भी कहा है बार बार, ये जितनी स्टेप्स हैं ना, ये सब अपने आप में एक चैप्टर है। अभी मैं एक एक पे बात करने जाऊँगा तो एक एक पे एक एक घंटा लग जाएगा, है ना। जैसे अब ये फर्स्ट पेज है, सिर्फ इसी पे एक घंटे तक हम बात कर सकते हैं। तो अभी मैं उस डिटेल में जाने से अपने आप को रिफ्रेन कर रहा हूँ मैं, है ना, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारा जो मेन जिस चीज़ को लेकर हमने शुरू किया था कि what are the objectives of autopsy, है ना। तो ऑब्जेक्टिव्स की जब मैं बात करता हूँ।